मेहत्वपून खबर लखन उससे विधान सभा में आज सीम योगी आदितनाथ का संबोधन जी आपसे थोड़ी देर में सदन को संबोधित करते नसराएंगे अठारवी विधान सभा को पहली बार मुख्यमंत्रे योगी आदितनाथ संबोधित करते दिखाई देंगे इस तरह से बस आपसे थोड़ी देर का और इंतेजार समय रखा गया था दो बच्चे का दो बच्च चुके हैं ऐसे में आपसे थोड़ी देर में सदन के अंदर मुख्यमंत्रे योगी आदितनाथ का संबोधन आपसन पाएंगे विदान सभा में वो अपना संबोधन देंगे थोड़ी धिर में सदन को संबोधित करेंगे मुख्यमंत्री योगी आज इतना तठारवी विदान सभा को पहली बार संबोधित करते दिखाई देंगे जा तरसल यह दूसरे इनहीं दूसरी पारी और यह सीधी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं विदान सभा अध्यक्ष के पत के लिए सतेश महाना निर्विरोध चुने गई ऐसे में बधाईयों का सिल्चला शुपतामनाव का सिल्चला लगतार जारी और सतेश महाना भी हाथ ज जिनने जब मंत्री मंडल में जखा नहीं मिले तो तमाम तरह के कयास लगाये जा रहे थे लेकिन जल्द ही इस पस्ट हो किया कि उन्हें विदान सभा ध्यक्ष के महत्पून पद्ध की जिम्मेदारी सौपी जा रही है और इसमें देखिए वो कुछ कह भी रही है अब देखिए अठारवी विदान सभा कि अभ्यक्ष की रूप में सरवान में आपके चैन के लिए मैं पुरे सदन की और से आप काविन अंदन करता हूँ और आपको बठाई देखा यह बड़ा सुखत संजोग है कि आप से पहले सप्रा महनवाओं ने इस पथ को सुसोवित किया और आप अठारवे अध्यक्ष के रूप में अठारवे अध्यक्ष के अध्यक्ष के अध्यक्ष के रूप में आज इस पथ पर आसीन हुए हैं मैं हिलगे से पूरे सदन की ओर से आपका विननदन करता हूँ हमारे सास्तर हमें एक बात के लिए पेड़ना देते हैं कि जब भी महान बनने का कोई आउसर मिले तो हमें आउसर से तंचित नहीं होना चाहिए पेटरियोपनिस्ट्र ने भी कहा है कि भुत्वे न प्रमित्व्यम यानि महान बनने के सौसर से चूकना नहीं चाहिए और आपके नाम से तो महाना ही जुड़ा हुआ है सौफाई प्रुप से लोग तंट्र के इस गौरवपूर्ण आसन पर बिराजमान होना है किसी भी सदस्य के लिए न केवल अबिनंदनिय है बलकि गौरवपूर्ण भी और फिर इस पीट पर एक अन्भवी सदस्य का चेन सरवानमती सी हो यह अत्यंत सुख़द की अन्भूती कराता है और खास्तोर पर तब जब तर्वदेश विधान सभा में अभी बहुत दिन नहीं हुए हैं मार्च प्रथम सप्ता में दोनों और से मिसालें चल रही थी और उस समय हर बेक्टी एक दोसने के हमलों से जुलसने से बचने के लिए अपने प्ले अस्तर पर प्रियास कर रहा था लेकिन यह भारत में ही संभव हो सकता है और भारत में भी उत्तर गदेश में ही कि राजनितिक मजभेत वहले ही कितने क्यों नहों लेकिन लोगतंत्र को पुष्ट करने के लिए सरवानमती का रास्ता अपनाने और लोगतंत्र की गरिमा को और इसमें मर्यादा को बनाए रखने के लिए हम मिलकर के इस अभ्यान को आगे बढ़ाएंगे और आज आपका सरवानमती से यहाँ पर चयन हुआ है यह सचमुच भारत की उनमजबूत लोगतंत्रिक परंप्राओं को और भी मजबूत करता है और भी पुष्ट करता है मैं इसके लिए सत्तापक्स और वितक्स से जुड़े भी अपने सभी मानने जो नेता जण है नेता पतिपक्स है और सभी दमों के अपने नेताओं के साथ साथ नो निर्वाची सभी मानने सभस्यों को भी मैं हिर्दे से उनके चुनाओं के लिए और आपके चुनाओं के लिए भी मैं उन सब का हिर्वे से बिनंदन भी करता हूँ और धन्य बाद भी देखा हूँ अब्देश जी जब हम लोग उत्तरपदेश विधान सभा की बात करते हैं उत्तरपदेश विधान सभा की अध्यप को सुवित दिया से केसिर नात्र पार्टी जी ने तीन बार उत्तरपदेश विधान सभा की गर्मा में मैं पूर्ण सभा को सुवित किया और आज जब हम अठारवी विधान सभा में हैं तो इस सदन के वरिष्ट सदस्या स्री माता प्रशाद पांडे जी ने भी दो बार विधान सभा अध्यप्स के पत को सुवित किया है आज भी इस सदन के माने सदस्या चुने गए हैं आपका चेन बहुत सारा संदेश देता है इस संदेश अध्यप्स पद जैसे गरिमा मूर्ट में पद के लिए तो है ही हमारी लोकतांत्रिक परंपराओं को उस्ट और मद्बूत करने की जिस से भी महत्वपून है और उस से भी महत्वपून कि लोकतंत्र के जो दो पहिये हैं एक सत्ता पक्स है एक बिपक्स है दोनों मिल करके उत्तरवरदेश की 25 करोड जनता के सर्वांगीर्ड विकास के कार्वियों को भी एक नई उचाई तक पहुचा करके नए भारत का नया उत्तरवरदेश बनाने में अपना योगदान दे सकते हैं और यह संदेश उत्तरवरदेश की कोड़ी कोड़ी जन्मानस के बीच में एक बहुत सकारत्मक संदेश देता है हमने अभी मार्च प्रतम सप्ता थै चुनाओ के दोरान देखा एक दूसरे पर आरोप प्रक्यारोप आकसे और बयान बाजियों का जो दौर चलता रहा है हर दल अपने इसार करता थै लेकिन एक चीज़ है जो हम देश के अंदर भी देखते हैं उत्तरवरदेश के अंदर भी देखते हैं जन्ता कभी नकारत्मक्ता कोई स्विकार नहीं करते कभी नहीं जो लोग कल्यान का कारक होगा जनता उसी को अंगिकार करती है जो नकारात्मत होगा हमारे समाज ने हमारे देश ने कभी भी नकारात्मत्ता को कभी भी कोई महत्रों नहीं दिया नकारात्मत्ता जीवन में कभी प्रगति नहीं कर सकती है सकारात्मता से ही हम न केवल रटपी के मार्ग को आगे वढ़ा सकते हैं बलकि सकारात्मता के हो से ही लोग कल्यान का मार्ग भी पसस्त कर सकते हैं और आज जब देश की अपेकसाएं उत्तर प्रदेश जैसे राज्य से हो हरे एक छेत्र में हो दुनिया जब अपने डवंद में उलजी हुई हो उन इसक्रतिएं में भारत से हो उस प्रकार के पिक्साएं उत्तर प्रदेश से रखना और उत्तर प्रदेश को उन अपेकसाँ पर खराउतरने के लिए अप्ने आपको खयार करना है और लोकतंत्रिक बिवस्था में जब सत्ता पक्स और विपक्स मिलकर के एक साथ मिलकर के सभ्यान का सेभागी बनता है तो एक और एक दो नहीं होता है वल्कि वह मिलकर के ग्यारह की ताकत बनतर के मजबूती के सिर्था के साथ लोक्तंत्र की इस बिवस्ता को न किवल पुष्ट करता है बलकि इसे और भी मस्बूती के साथ आगे बढ़ाने का काड़े करता है उन जनातांसा अपकी पूर्ती करने का माध्यम बंता है जिस के लिए आम जनमानस ने हमारी इस सभी जन परतनिशियों पर विश्त्वास किया है इस अभी चुनाओ जीत करके आए जन्ता के सामने आम जन्मानस ने इन पर विश्वास किया आम जन्मानस का इन पर एक नया विश्वास प्रकट हुआ है और उस विश्वास पर कहीं भी हमें कोई भी किसी भी प्रकार से उसे अब विश्वास में नहीं बदलने देना है यह हमारा लक्षय होना चाहिए और इस दिसा में प्रियास की शुरुवाद कल से में देख रहा हूँ माने सबस्यों ने सपध्ध्धन किया सपध्ध्धन करने के बाद जिस शकारात्मक भाव के साथ सपध्ध्धन का कारिक्टरम प्रारंब हुआ मैंने देखा है किकाल तक यहाँ पर 343 माने सबस्यों ने एक दिन में ही सपध्ध्धन कर लिया था साथ माने सबस्य बज़ गए थे उनका सपध्ध्धन अधिकतर ने आज यहाँ पर अपना सपध्ध्धन ही संपन किया है और किस सकालत में भाव के साथ सब लोग मिलकर के इस कारिक्रम का अगे बढ़ा रहे हैं अच्चनाव सिंपन हो चुके हैं अब हमें पिकास के बारे में सोचना है उत्तर प्रदेश के उत्थान के बारे में सोचना है उत्तर प्रदेश की 25 करोड जंता के हितों के संबर्धन के लिए सोचना है उत्तरप्रदेश के युवाओं के बारे में उत्तरप्रदेश की आधी आवादी महिलाओं के बारे में सोचना है उत्तरप्रदेश के किसानों के बारे में सोचना है उत्तरप्रदेश के मजबूरों के बारे में सोचना है सासिन की योजनों से यह मजबूती के साथ जोडने का कारिया अब सदन करे इस विश्वास के साथ उसका एक प्रतिरूप आज लिधान सवाद धग्स की रूप में सरुसम्मति से आपके चेन की स्प्रक्रिया का होना इसे बात को मजबूती से और मजबूत करता है कि हम सब मिलकर के इस सदन की उच्च मर्यादाओं को उच्च परंपराओं को आगे बढ़ाने का कारिक करेंगे और आज आपका चेन उसका एक उधारन भी है देश के अंदर विभिन्मत विधान सवाएं उत्तरफदेश के विधान सवाएं के अंदर क्या कुछ हो रहा है इसको बहुत मजबूतीक से देखती है मुझे याद है जब पिछले कालखंड पिछले सत्रवी विधान सवाएं इस सदी की सबसे बड़ी महमारी के दोरान हम लोगों ने बिर्हान सवाएं के सत्र को यहाँ पे संचालित करने का निर्णे लिया बहुत सारी प्रशन उठ रहे थे कि करोना में सदन चलाना क्या उस्चेक है हम लोगों ने का देखे संवेधानी बादेताये हैं और विधाई कुछ कारे संपन्न होने आउस्चेक है इस पिससे हम लोग उसकी कोई ब्योस्था देने जा रहे हैं हम लोगों का सत्र बहुत संक्षिप सत्र था लेकिन सत्र कैसे हमने संचालित किया है विभिन में राज्यों से मेरे पास फोन आते थे कि कैसे आपने सदन का संचालन किया कैसे इस कारेकरम को आगे बढ़ाया और सत्रवी विधान सभा तो इस मामने में बहुत रिच रही है कि उसने बहुत सारे इसे कारे किये जो वास्तों में कारेकाल सत्रवी विधान सभा में सरकार को भी ये मानने सदस्यों को भी तीन वर्स का ही कारेकाल का एक उसर प्राप्तु हुआ था दो वर्स करोना जैसी महामारी से जूसते वे गतित हुए लेकिन उन तीन वर्सों में भी पहली बार संस्तेनेवल डवलमेंट कोस पर सदन में चर्चा हो सके लगातार 26 घंटे तक चर्चा चल सके सिक्सा के छेटर में स्वास्ते के छेटर में गरीबी उन वुलन के छेटर में अनदाबा किसानों के लिए प्रियावरन के लिए कैसे हम उस विकास की प्रक्रिया को सतत बढ़ाने के लिए तारे कर सकेंगे इस वर चर्चा होती इस वर इसी सदन में रास्पिता महत्मा गांधी की एक सो पजासवी जैन्टी के उसर पर लगातार 36 घंटे तक हमारे सदन का चलना मन्य सदस्यों के मन में आम जन्मानस के प्रती बसी औभाउना का प्रदर्शित करने का एक माध्यम बना था उसने देश के अंदर एक बहुत सकारत्मक संदेश दिया मैंने पास तमाम संस्ताओं के और से इस बारे में संपर्क किया गया कैसे इस काडिक्रम को चलाए गया क्या गोल्स ने इधारिक हुए है सरकार ने उस पॉल्स को अचीप करने के लिए अपने आगे की रोड मैं क्या तैयार किया है इन सब पर एक सकारत्मक पहल आगे बढ़ी थी यही सदन था जब हम लोगों ने 2019 में इसी सदन में 26 नौमर 2019 को सम्मिधान को अंगिकार करने के दिवस को उसकी सत्रमी वर्स गहांट पर एक विसेश सत्र कायूजन सम्मिधान से समंधितर बाबा साब भीम राओं बेट करके प्रफित सरदार सम्मान का भाव व्यक्ति करते थी इस आउसर पर एक विसेश सत्र हमनों को ने जित हुआ था जब 31 दिसंबर 2019 को समिधान के 126 संसोदन विधेर के समर्थन के लिए हम लोगों ने किसेश सत्र यहां पर आयूजित किया था जो अनुसुचित जाती जन जाती से समंधित उनके हितों से समंधित एक इसेश सत्र आयूजित किया गया था 2020 के प्रारंब में साथमें राष्क मंदल संस्थिय संग भारत प्रिछेतर का एक एक्षासिक संवेलन भी यहां पर आयूजित हुआ था तिस गर्मामूर्थ मही तरीके से सत्र के संचालन को उन्होंने अपनी विद्धता से अपने सारजिनिक जीवन के अनुभाव से आगे बढ़ाने का कारे किया था पत्यंत अभिनंदनी ये रहा था और उत्तर प्रदेश विद्धान सवहा में जिन बातों पर चर्चा होती थी जिन मुद्दों को यहां पर उखाया जाता था उसकी गौँज देश के अंदर विभिन राज्यों के साथ ही प्रदेश के अंदर भी गाउं और गलियों तक भी सुनने को देखने को हम सब को मिलते थे उस्तर प्रदेश विद्धान सवहा में जनता से जुड़े भी इस मुद्वे पर गंबीर चरचा हुई है आदि इस दिसा में एक ने परष्टाव को आगे वढ़ाया है आज ये अलग-अलग-अलग-उद्धों पर जनता के बीच में भी ये बाते सुनने को मिलती है वह एक सहथ ठकारतमत भाव होता है मुझे लगता है कि जब जनता अपनी विदाई संस्था को एक विश्वास के रूप में देखती है तो हम मान करके चलें कि यह लोगपंत्र के प्रफि आम जन्मानस के विश्वास को प्रकटी करने का सबसे अच्छा माध्यम होता है और लोगपंत्र के प्रफि आम जन्मानस का विश्वास लोगपंत्र को सबसे ज़्यादा मजबूती दे सकता है और उस मजबूती का आधार हमें इस सदन को बनाना ही होगा इस दिस से आज आपका चेयन हुआ है हम सब जानते हैं आप लगातार आठवी बार उत्तरपदेश जिभान सभा के सबस्ष्य चुने गए है आपके पास सारजनिक जीवन का एक लंबा अनुभाव है कानपूर जैसे ओद्योगिक छित्र में मार गंगा के तक पर वसे है इस ओद्योगिक नगर में जमीन से जुड़े एक आम कारे करता की रूप में कारे करते हैं बूत अस्तर की कारे करता की रूप में मंडल अध्यक्स की रूप में कारे करता की रूप में शिक्सा और सेवा के छेत्र में कारे करने वाले संगठनों के पदादीकारी और एक सामाने कारे करता की रूप में कारे करते हुए, आपने एक लंबे समय तर जहां उस फिर्ड में काम किया, वही आठ बार से कानपूर महानगर से विधायत की रूप में आपका चेयन आज इस स सरकारों में भी अलग-अलग मंत्री पत्का रहित्तों का निर्वहन किया, और कुसलता पुर्वक अपने नित्रत च्छंता का, अपनी प्रसासनिक च्छंता का, अपनी आम जैनमानस के प्रती, अपनी संबेदनाओं को प्रदर्सित भी किया हुए, वहां आपके द्वारा ले गए निर्णेयों के आधार पर, आपके द्वारा किये गए कारियों के माध्यन से, बार बार एक सबस्ते का एक छेत्र से चुनाओ जाना, यहां और वहां भी तब, जब द्रभाग्य से जातिवाद की सुनाजनीती की उस आभी में, एक व्यक्ति जिसकी अपनी कोई चा आतिये पैचान महो, जिसने अपने जन्म के साथ ही पैत्रिक रूप से महाना सब्द जोड़ करके अपने कोई कहा कि भहिया हम तो सेवा करते करते महान हैं, इसलिए हम दो यह वन रास्तवाद, सुसासन, विकास और गरीब कल्यान के इस अभिहान के साथ जोड़ करके अपन निश्पक्ष विसलेशन के लिए सबस्क्राइब करें जनतंत्र टीवी और प्रेस दा बेल आइकन, नेवर मिस एनी अपडेट